नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि निकफोर जी टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है निकफोर जी टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और निकफोर जी टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि Nikfor G tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी जाहिए. Nikfor G एक brand name है. Nikfor G tablet के अंदर दो दवाओं का combination होता है. Nikfor G tablet के अंदर salt composition ग्लिमेपिराइड और मेटफोर्मिन होता है. जब किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेविल किसी एक दवा से नियंतरण में न हो रहा हो, तब डॉक्तर दो दवाओं के कॉम्बिनेशन वाली निकफोर जी टैबलेट को लेने की सला दे सकता है. निकफोर जी टैबलेट का उप्योगर टाइप टू डाइबिटीज में ब्लड शुगर के लेविल को नियंतरण में करने के लिए किया जाता है. निकफोर जी टैबलेट शरीर में ब्लड शुगर के लेविल को नियंतरण में रखना बहुत ही जरूरी होता है. क्योंकि लंबे समय तक शुगर लेविल ज्यादा रहने की वज़से किड्नी डैमेज हो सकती है, आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है, और शरीर की नसे डैमेज हो सकती है, इसलिए शरीर में शुगर के लेविल को नियंतरण में रखना बहुत ही जरूरी होता है, खाना खाने के दो गंते बाद एक नॉर्मल व्यक्ती का ब्लड शुगर लेविल 140 से कम होता है, खाना खाने के दो गंते बाद यदि किसी व्यक्ती का ब्लड शुगर लेविल 140 से लेकर 200 के बीच में है, तो वह व्यक्ती परी डाइबिटिक स्टेज पर है, परी डाइबिटिक स्टेज पर करके ब्ललड शुगर लेवल को नियंत्रण में किया जा सकता है। यदी किसी व्यक्ति का ब्ललड शुगर लेवल 200 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति को डाइबेटीस की समस्या है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में निकफोर जी टैबलेट की वज़से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में निकफोर जी टैबलेट की वज़से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं जैसे दस्त होना, उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना, वजन का बढ़ना, भूप कम लगना, मुँँ के स्वाद में बदलाव होना, कमर में दर्ध होना, पेट में दर्ध होना और सिरदर्ध होना आदी साइड इफेक्स निकफोर जी टैबलेट की वज़से हो सकते हैं इसके अलावा निकफोर G टैबलेट की वज़र से शरीर का ब्लड शुगर लेवल बहुत ज्यादा कम भी हो सकता है अब हम डिसकस करेंगे की निकफोर G टैबलेट को कैसे लेना recommend होता है निकफोर G टैबलेट को सुबा breakfast के समय खाना खाते समय बीच में लेना recommend होता है या निकफोर जी टैबलेट को खाना शुरू करने से तुरंट पहले लेना रेक्मेंडेड होता है। आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर शुरूात में निकफोर जी वन टैबलेट को दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सला देते हैं। लेकिन शरीर में ब्लड शुगर की गंभीरता ज्यादा होने पर डॉक्तर डोज को बढ़ा कर निकफोर जी टू टैबलेट को भी दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सला दे सकते हैं। निकफोर जी टैबलेट को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना चाहिए। निकफोर जी टैबलेट की दोज उम्र, शरीर के वजन और शरीर में ब्लड शुगर के लेवल की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है। इसलिए आपको निकफोर जी टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि निकफोर जी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। शुगर को अच्छी तरह से नियंतरन में करने के लिए आपको निकफोर जी टैबलेट के साथ साथ रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए। चिंता वतनाव से बचना चाहिए, परियाप मात्रा में नींद लेनी चाहिए। और यदि आपके शरीर का वजन ज्यादा है, तो वजन को कम करना चाहिए। टाइप 1 डाइबिटीज होने पर, कोई सरजरी होने पर, डाइबिटिक कोमा होने पर और डाइबिटिक कीटोसिस होने पर निकफोर जी टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। ब्लड शुगर बहुत ज्यादा कम होने से बचने के लिए, आपको निकफोर जी टैबलेट को लेने के बाद, खाने को स्किप नहीं करना चाहिए। और आपको निकफोर जी टैबलेट को लेने के बाद आपको अपने रेगुलर शेडिूल पर खाने का सेवन करना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं में ब्लड शुगर के लेविल को नियंत्रन में करने के लिए इंसुलिन को ही सबसे सुरक्षित माना गया है। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं के लिए निकफोर जी टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका निकफोर जी टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।